हेलो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने बताया कि अभी हमें पैस दो कोरेज आए हैं पहला हमने अन्बॉक्स कर दिया है तो अभी हम ब्लैक वाला शो मी फैल प्रो 5G ब्लैक अडिशन को हम अन्बॉक्स करेंगे तो दोनों ही सेट प्यारे हैं देखते हैं ब्लैक कलर में ये कैसा लगता है ये वाव ये सेम बिल्ड है इसमें ये बच्चों के खेलने के लिए बगल्स काफी बड़ा है इसका चलो खोलते हैं प्यार से दोस्तों शोमी फैल प्रो फाइब जी और यह है ब्लैक वाला आपको अच्छी तरह से देख लेजिए एट जी वी और टू फिप्टी सिक्स जी बी का इंटर्नल जी बी टू फिप्टी सिक्स है और रैम जो है इसकी पेट जी भी है ये फुली पैक्ट है डेलिवरी काफी अच्छी अच्छी आगी है हमारी एक दिन में इसकी डिल्वरी हमें मिल गई है तो कट लग गया है इस ओके दोस्तों यह थोड़ी मैं जल्दी जल्दी अन्बॉक्स कर रहा हूं क्योंकि आल लेडी हमने ब्लु वाला से इंबॉक्स अन्बॉक्स किया है तो इसमें वही सिम इंजेक्शन टूल है और इसमें हमें पोलियो जक लगाने के लिए मिलेगा टैपसी के अड़क्टर है और यह हमारा प्रिटेक्ट करने के लिए ट्रांस्पेरेंट प्यारा सा सौफ सा कवर करने करने के लिए अज़े दोस्तों अभी हमें इसके अंदर देखते हैं यह हमारा मोबाइल है इसको बाद में दिखाते हैं और यह बॉक्स और यह बॉक्स में बहुत ही बड़ा भारी और अच्छा फास्ट चार्जिंग वाला वन्ट्वंटी वाट्स का चार्जर तो दोस्तों यह कहते हैं कमपनी दावा करते हैं कि 18 मिन्ट में 0-100 यह चार्ज कर देगा अगर आपको दीख पा रहा हूँ तो कि सोरी में रखला खरावे गया है और यह काफी मोटी तार है रेग्लर से और यह टाइप सी वायर है काफी मोटी है नॉर्मल वायर नहीं है यह आहम चार्जर में कि वायर्ज आती हैं से काफी मोटी है तो दोस्तों यह चौलो ब्लैक अडिशन को हम देखते हैं कैसा है इसको प्यारे से इसको पन्नी को खटाते हैं काफी मज़ा आता है इसको खटाने में आप दीखिए क्या प्यारी लुक है व्यार यह मैट में है और सोफ सा है मकमल सा और इसका लोगो तो देखो क्या तना प्यारा है यह देखिए यह डबल शेडिड है ऐसे लगता है जैसे उपर तैर रहा हो काफी प्यारा है हम इसको इसका स्टिकर में रिमूव कर देते हैं इससे आपको अच्छी तरह से इसको देख पाओगे देखी दोस्तों काफी सोफ्ट सा है मखमल सा जैसे उपर कोई मखमल की लेयर हो और स्लिपरी सा है बाद काफी अच्छी मदल टच में फिल्ड गुड है काफी प्रीमियम टच है इसका और वह इसके स्पिकर्स है यहां पर लिखा हुआ है सांद घरमान और वेव में इसकी स्पिकर्स है और पीछे है साइड में इसके बोल्यूम यह साइड से प्लेइं है और यहां पर स्क्रीम जो है कव्ड है और इदर से बीकव्ड है काफी और दोस्तों इसकी यह खासित है कि यह ना पकरने में बड़ा नहीं लगता काफी एजी के लिएари है चोलो अभी हम इसको करते हैं कापी सेटप काफी time लेता है हमारा यह वाला बीलू वाले ने भी काफी time ले लिए आँड करने के लिए अगर अगर आप साथ की साथ compare करके देखते हैं तो कैसे लगता है यह दिखिए इतने में सेट अप ओन होता है और इतने में हम इसको देखते हैं यह दिखिए है ना कमाल की चीज दोस्तों इसकी अभी एट प्रेजन प्राइज है 63,000 यह हम यह हमारा ओन हो रहा है 62,999 इसकी जो प्राइज है और इन स्क्रीन इसका डिस्प्ले है तो शोलो इसका यह अभी ओन करते हैं फटाफट फिर आपको दिखाते हैं तो क्या क्यों काफी टाइम देता है मैं आपका टाइम कराब ने करना जाता है दोस्तो एक बात मैंने नोटिस की है कि जो यह इसकी back है यह फिंगर प्रिंट मैगनेट नहीं है मतलत फिंगर प्रिंट समय आपके हाज के काफी यह चीज़ अच्छी है प्यारी है यह चीज होने चाहिए कंपणिस को इस चीज में ध्यार रखना चाहिए दोस्तों इसका सीम इंजेक्शन तूल मैं बताना ज़्या गया था यह देखिए इसका सीम इंजेक्शन टूल अगर आप दो सीम लगाने है तो यह ऐसा है आगे पीछी लगे गए तो इसको इदर यह लग गया है काफी यह देखिए ऐसे लगेंगे और यह आप इसके गयास प्रिटेक्शन की है तो इसको हम इस तिरके से यह सिम लगेगा इसका में दोस्ते इस पाफिंगा प्रिंट चेक करते हैं यह देखिए काफी फास्ट है अच्छा है सब्सक्रिने हो प्रिफ्टेश्ट स्क्र縁न कहां दो के रकर प्रिंटर यह और यह दो उखि Ukraine ONE थे प्रफॉच्टिंटे तो अभी हमें एक कैमरा लगाते हैं लगाते हैं किकि मेर्श जो है कैमरा ही इसका मेन इसका जो certified user तो इसको आप इसका पूछ रहा है यह memory आपको चाहिए नहीं चाहिए यह सारी setting साब और करने पड़ेगी अगर आपको motion detector ओन चाहिए ट्रिक्र िद्रेक्टिंग चाहिए आपको picture quality high चाहिए यह सारी आपको settings आपको on करने पड़ेगी जो देखते हैं दोस्तों इसकी फोटो पहले हम इसी के फोन को लेते हैं कलर चेंज करके कि यह है कि यह नहीं फोन को लिया शूट किया ओव फोन तो अपने पसे स्लिप कर रहा है तो दोस्तों यह देखिए काफी अच्छी स्नय पाई है तो अपिर मैं ड्लीट कर रहा हूं को तो फॉर्स्ट फोटो मैं हमेशा जो सेव करता हूं वह बघवार की करता हूं यह इसकी सारी सेटिंग्स हैं आपको देख लिया आपने तो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए सब्क्राइब कीजिए और कोई कोश्चन पूछना हो तो प्लीज पूछिए कमेंट कीजिए मैं इसका जवाब जोड़ दूँगा यह दोनों फोन काफी अच्छे लग रहे हैं यह कवर के साथ है और यह विदाउट कवर मेरे काफी रहे हैं पर फिल भी दिखी इसमें जो है दोनों में ब्लू और ग्लाग दोनों में फिंगर प्रिंट जो मैगनेट है नहीं है और यह यह जाओ इसका फ्रेम है मैटल का इस पे वह नहीं होता है चलो ठीक है फ्रेंट्स थैंक्यू सो मच